अमबाला की मेर शक्ती रानी शर्मा ने आज बाड नमबर 16 से बाड नमबर 20 तक के लोगों की शिकायतों को सुना इस दुरान लोगों ने गली नाली साफ सफाई वर सीवरज की समय साय रखी जिस पर मेर शक्ती रानी शर्मा ने तुरंट एक्शन लेने का काम किया अमबाला में लोगों की बढ़ती हुश शिकायत को देखते हुए मेर शक्तिरानी शर्मा ने लोगों की शिकायते बाट अनुसार सुनने के लिए कैम्प लगाया कैम्प में वार्ड नंबर 16 से लेकर वार्ड नंबर 20 तक के लोगों की शिकायते सुने गई इस दोरान लोगों ने गली, नाली, साफसफाई वसिवरेज की समस्था है रखी जिस पर मेर शक्तिरानी शर्मा ने तुरंट एक्शन लेने का काम किया मेर शक्तिरानी शर्मा के सामने लोगों ने अधिकारियों के दौरा उनके शिकायतों पर सुनवाई ना करने और उन्हें लटकाने की बात भी कही जिस पर मेर शक्तिरानी शर्मा ने कहा कि वे उस पर एक्शन लेने का काम करेंगी और लोग उनके संग्यान में ऐसे मामले जरूर लाएं सब्सक्राइब करें लोगों की जो डे टू डे वाली समस्या है उन्होंने अपने मेरे सामने रखी है खास करके सीवरेज की है या नालियों की बरसाती पानी की है तूटी हुई सड़कों की है किसी ने टावर की भी रखी है अलग-अलग तरह की सबकी इंडिविज्वल समस्या आई थी तो उन्होंने रखी है और मैंने उनको अश्वासत किया है कि जो भी मेरे ताइरे में आती होंगी वो मैं उनको जल से जलने जाद दिलवाएं देखे अगर कोई प्रॉपर कंप्लेइन मेरे को देगा तो तो मैं उसके उपर संग्यान ले सकती हूँ अगर कोई जेनरलाइस्ट कहे कि अधिकारी काम नहीं कर रहे है या वो नहीं कर रहे है उसके उपर मैं कुछ नहीं कह पाऊंगी पर हाँ अगर कोई reason मुझे लिख के दे कि हाँ अधिकारी ने ये काम नहीं किया है या इस बज़े से टाला है तो उसके उपर जरूर में कारवाई कर सकते हैं